모ARD दोस्तो गुर्ट मौर्णिंग वेरी गुड्मोर्निंग दोस्तो वाकत है आप सभी का आप के अपने YouTube-CN-L-YupSC-11 । मैं प्रशान दिवारी आप सभी का स्वागत करता हूं गुड्मार्निंग गुड्मार्निंग नवीन रिशिकेश दिपांशू फैज स्वेटी गुड मॉर्निंग दोस्तों गुड मारिंग श्यर कर? अपने सभी से श्यर कर से और अच्छ न कर अपने एक्साम की तेहरी चलती रहे हमारी विशिय persuaded सभी को ज़ब Royal Stars दोस्तों वेरी वेरी गुड मॉर्निंग यह बहुत बड़ी बात होती है कि सुभे सुभे इतने बज़े साथ वजे हम सभी के सभी अवेलेबल हैं आप एक लेने के लिए और आप सभी को शुरू में एक चीज और बता दों दोस्तों कि आज सुभे मेरे साड़े नौ बज़े एक सेशन है तो आप सभी जुड़िएगा और एक सेशन शाम को है उसमें भी आप सभी जुड़ना इसके क्या है यह एक सेशन है यह लिंक में आपको टेलिग्राम चैनल पर दे दूँगा और उसके बाद पर क्या है इक और जो पॉलिटी के लेक्टिए उसमें क्या है Most Important Questions वो भी हम डिसकस करेंगे तो आप सभी से आप सभी को वहां पर जुड़ना है सभी को Good Morning Good Morning सभी को गुड मॉर्निंग दोस्तो नमस्ते गुड मॉर्निंग तो यह सारी की सारी चीज़े अपडेट है अपने टाइम टेबल उसी साथ भी रखना साड़े-9 बज़े आप पर भी बिलना है तो मेरा नाम प्रशांति वारी आप सभी जानते हैं मैंने पांच साल का एक्सपी अपना ही परिवार है अपना चैनल UPSC 101 का परिवार है तो जियोग्राफी 101 आपका UPSC 101 सभी पर जुड़ना आपको ठीक है दोस्तों गुड मॉर्निंग दोस्तों मैं बहुत ही बढ़ी हूं आप सभी कैसे हैं दोस्तों सभी के सभी अच्छे होंगे और आप सभी मैंने आज अनगेडमी आप प्र जूड़ना है वहां पर आएगा वहां पर जूड़ना है वहां पर सब्छल रहा है और इसके अंदर में आपको जोड़ता है ये इसी आपको कितने टाइम का मिलेगा ये जब तकgress आपको मिल जाएगा तो ये मेगा सब्सक्रिप्रिप्शN आफर चल रहा है ऐसे यह आपके वनियर प्लान है डोनों के दोनों प्लान है आप सभी के सभी आई यह जुड़िए फटा-फट से बस कोड हर जगे पर याद रखना है दोस्तों कहीं पर भी आप अगर फ्री क्लास के लिए एक प्लाइब पर जुड़ रहें तो भी कोड क्या लगाना है पी आ और लुझे जर्नेल गुड मौनिंग सलोनी अखंड स्ने पल्लवी नवीन सभी को गृष्ट मॉर्णि दोस्तों आप सभी कैसे हैं काफी दिनों के बाद साबी के सभी लाइव आये शायद और बोली मनाने के लिए अपना गुड मॉर्निंग सुष्मा फैस गुड मॉर्निंग आप सभी हो सकता है बोली मनाने गुड मॉर्निंग गयत्री तो यह स्कॉलर्शिप टेस्ट है जल्दी से जुड़िये जिससे शैसें को शुरू कर रहे अगला क्वेश्चन अगली स्लाइड क्वेश्चन की स्लाइड है फटाफट से आजे यह दोस्तों और तो यह यहां पर है इसमें भी आप एंडॉल कर सकते हैं यहां पर स्कॉलर्शिप बहुत अच्छी स्कॉलर्शिप मिलते हैं सभी को ठीक है दूस्तों मेरा टेलिग्राम चैनल हर्षित है अनकेडमी प्रशा रिवीजन करते हैं क्या करते हैं प्यारे दोस्तों रिवीजन करते हैं क्वेश्चन के फॉर्मिट में यानि की mcq के फॉर्मिट में तो पहला प्रशन आपके सामने मेरे प्यारे दोस्तों पहला प्रशन आपके सामने यह है कि विद रेफ्रेंस टू दादा सहाफ पाल के अभी आपको पता है दोस्तो दादा साहफ पाल के अवार्ड आया है। सभी ने याद कर लिया होगा, सभी ने रट लिया होगा कि दादा साहफ पाल के अवार्ड किसको मिला है। किसको मिला है, ये सभी ने पता होगा। लेकिन हम उसके बारे में डीटेल में भी पढ़ लेते हैं, तो बताईए इसके बारे में पहली statement क्या है, it is presented annually at the National Film Fair Awards, ठीक है, ceremony by Directorate of Film Festivals, पहली statement है, दूसरी statement क्या है प्यारे दोस्तो, it was first presented in 1950, आपको क्या बताना है, correct statement बताना है, तो आप सभी को पता होना चाहिए, एक इस साल किसको मिला है, दादा साहब फाल के अवार्ड किसको मिला है, प्यारे दोस्तो, सभी ने इसका आंसर देना शुरू कर दिया, बहुत ही अच्छे, सभी ने बिल्कुल सही, सभी ने आंसर देना शुरू कर दिया, तो इसका correct answer क्या है, पहला अवार्ड कब मिला था, और ए ये नैशनल फिल्फिर अवार्ड के साथ में ही शुरू होता है और डिरेक्टर फिल्म फेस्टिवल इसको देते हैं, फिर्स टेन बिल्कुल सही है, वो सेकेंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि 1950 में नहीं दोस्तो, 1969 में पहली बात देना शुरू किया गया था, पहली 1969 में, तो पर्स टेक्मेंट सही है, सिर्फ only one इसका correct answer हो जाएगा, सभी ने इसका सही answer देना शुरू कर दिया है, क्या answer है, इसका only one, और इस साल किन को मिला है, रजनी कान जी को मिला है, ठीक है, ठीक है, clear है, चलिए, दीप्ती ने answer दिया, देविका रानी जी को first time मिला था, ये सबसे highest award माना जाता है, और 1969 में पहला award मिला था, 1969 में, पर इसमें मिलता क्या है, इसमें आपको क्या-क्या मिलता है, दस लाक रुपे मिलते है, शौल मिलती है, ये भी पूछ सकते है, आप से ये पूछ सकते है, golden lotus मिलता है, क्या मिलता है दोस्तो, golden lotus मिलता है, और ministry कौन सी ह ministry कौन सी है प्यारे दोस्तों ministry आपके ministry of information and broadcasting के द्वारा ये किया जाता है ये कुछ facts है जो आपके exam में बहुत ज्यादा important है आपके exam perspectives ठीक है दोस्तों और ये कब मिला था फर्स मिला था 1969 में मिला था और किनको मिला था देविकारानी जी को मिला था और इनको क्या बुला था फॉस्ट लेडी ओफ इंडियन इंडियन सिनेमा तो इसलिए ये आपके लिए दादा साफ़ाल के award काफी जादा important है काफी जादा important है दोस्तों ठीक है और ये award किसके लिए मिला है कौन से जो आच्छा आपके लिए एक और क।्ष्छन है जो रजनीकान जी को यह कौन से YEAR के लिए ye कौन से YEAR मिला है 2020 2021 2019 बताईए या 2018 कौन से YEAR हमेशा यह भी याद रख लिए करो कि कौन से YEAR के लिए आपसे statement में घुमा क्या सकते है किनमे 2018 के लिए मिला है 2020 के लिए मिला है तो आपको एयर भी ध्यान रखना है कि कौन से एयर के लिए questions होते हैं मैं लब कौन से questions बोल दिया कौन से एयर के लिए है ठीक है दोस्तों जल्दी से बताईए इसका सभी ने आंसर दे दिया है तो ठीक है और दादा साहब कौन थे दादा साहब के बारे में पढ़ लेना चाहिए दादा साहब वो उससे इंटर लिंक्ड चीजे भी पूछ सकते हैं तो राजा हरीष चंदर मुवी किसने डादा साहब पाल के जीने करी थी और इस कारण से इनको यह और इनको फादर ऑफ इंडियन सिनेमा बोला जाता है तो यह चीजे कुछ याद रखिए था फादर ऑफ इंडियन सिनेम दोस्तों चलिए अगला प्रश्णाब सभी के सामने यह रहा विद रेफ्रेंस टू श्री शिव कुमार स्वामी गालू के रेस्पेक्ट में यह क्वेशन का अंसर दीजिए और आपको पता है दोस्तों अगर आप मैं आपको बता दूँ एक चीज़ क्लियर कर बता दो अग शिव कुमार स्वामी गालू से रिगार्डिंग प्षिशन है आपके सामने पहला कौन सा ही वॉज लिंगायत रिलिजियस फिंगर अब यह आपको पता होना चेल लिंगायत जो सेक्ट है यह आपका करनाटका में है कहां पर है दोस्तों करनाटका में है कुछ चीजे इनके बारे में भी पता होनी चाहिए और दूसरी क्या है और क्या है यह एड थे आपके सिद्ध गंगा मठ के हैड थे और दूसरी स्टेटमेंट क्या है ही पाउंडेड दा स्टी सिद्ध गंगा एड्यूकेशन सोसाइटी सभी इसका आंसर सी दे रहे हैं बहुत अच्छे फटा स्टेटमेंट भी सही है अब देखिए आप ज़्यादा तरक्या होता है जब एक्जाम के लिए लोग प्रिपेर कर रहते हैं अगर यह पर्सन न्यूज में है तो आपने इनको प्रिपेर कर लिया लेकिन वह किसे रिलेटेड है लिंगायत कम्यूनिटी से भी रिलेटेड है उस समय त्याग राज त्यागराज काफी ज़ादा न्यूज में थे तो उनसे रिलेटेड facilitate क्वेशन आया था जा question आ जाता है और question इनके बारे में तो आता ही है आता ही है बारे में तो आता ही है प्लस में ये भी आ जाता है किसके contemporary थे कौन से time में थे तो ये भी चीज़े आपको एक्जाम के लिए बहुत important होती है सी इसका correct answer है both one and two ठीके दोस्तो तो अभी देखिए इनके बारे में अभी इनका 1907 से लेके 2019 तक था और इनके करमे spiritual leader हैं काफी ज़्यादा इनका हुगया अभी जागे नहीं कोई बात नहीं हम जगाएंगे सभी को हम पढ़ेंगे ठीक है तो लिंगायत community लिंगायत जो एक्सेक्ट है वो कहां पर आपका करनाटका में है दोस्तों कहां तो यह कुछ चीजें हैं आपके एक्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन है अवार्ड ऑनर्स मिले इनको 2007 के अंदर में करनाटका गौर्णमेंट ने उनका जो हाइस करनाटका रत्न हाइस सिविलियन अवार्ड है वो भी दिया था दोस्तों और उसके बाद में 2015 में पद्म भूशन पद्म भूशन दिया गया था दोस्तों फिर यह वाज अब आप से पुछन आप से पुछन लेंगों वाकिंग गॉर्ड किनको बोले आता है तो आपको पता उने चीए क्या है नादे दू देव देवरा बोला जाता है दोस्तों याद रखे कुछ चीजे जो आपके एक्जाम के लिए बहुत जादा अब आप से देखो यहां पर इस लाइन के अंदर में इस लाइन के अंदर में तीन चीजे बिल्कुल एक दम से बलाव आप समझ लीजिए पफेक्टली आपको याद करना एक देखो इस टाइम पर क्या था आप से पूछ लेंगे 12th century में चलो आपको बसवेश्व राजी का नाम पता हो गया चले बिल्कुल बड़ी हा बात है वो ये भी पूछ लेंगे कि वो किसके contemporary थे तो किसके थे काला चूरी डाइनस्टी के contemporary थे उसके इंदर में किन कों थे विज्जाला वन उसके regarding में पूछ लेंगे तो ये कुछ चीजे हैं दोस्तो बहुत ज्यादा important होती है मैं दोस्तो एक चीज़ बता हूँ मैं आपको फैक्ट रटवाने के लिए यहाँ पर नहीं आया हूँ मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ कि आपको उन चीजों का भी पता चले कि आप interlink करके कैसे पढ़ें आपके exam में आपको कैसे जादा help मिलेगी ये सारी चीजे मैं उ रिशेंटली सीनिय निउस इसको किसने पब्लिश करा है किसके दवारा ये रिलीज की गई है जल्दी से बधा दो फटाफ़ट क्वेशन बता दो जोस्तो फटा फट वर से पता बताओ आप पीडिएफ मिलती है सुसमा कि सारी के सबकी पीडियफ मिलती है आपके टेलिग्र नेचर, making peace with nature, कहा हैं सभी, आंसर दो, making peace with nature का correct answer क्या होगा, किसको निकालता है, worldwide fund for nature, German watch, UN environment, conservation international, दोस्तो बताईए, फटा फट से बताईए, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जल्दी से अब answers देना शुरू करते हैं, तभी के सभी answer दीजिए, making peace with nature, making peace with nature, किसका correct answer क्या इसका correct answer है, UN environment, क्या है, UN environment, UN EP, जिसको बोलते है, UN environment, याद रखना दोस्तो, C, इसका correct answer है, और ये कुछ चीजे हैं, आगर देखो, एक और चीज आपके लिए एक थोड़ी से tip दे रहा हूँ, कि आपको जैसे आज ये news में आई, तो क्या को रखो, छोटी से diary maintain करो, उस diary मे एक page पे लिख लो, उस page पे क्या लिख लो, उस page पे लिख लो, कि क्याना है, इस से related, यहाँ पर reports लिख लो, word, title क्या लिख लो, reports, और जो भी news में reports आपको नजर आ रही है, उनको क्या करो, वहाँ पर add कर लिया करो, जिससे आप exam में उनकी क्या कर सको, revision कर सको, क्या कर सको, इसका correct answer क्या हो जाएगा आप जैसे question है making peace with nature तो आपको तुरंत के तुरंत पता होना चाहिए कि यह कहाँ पर है यह किस से related है आपका UN environment से related है ठीक है तो यह देखिए UNEP UNEP की रिपोर्ट है याद रखना making peace with nature दोस्तों बहुत important आपके exam के लिए ठीक है और मैं आपको यह चीज़े इसलिए relate करके बता रहा हूं प्यारे दोस्तों कि इनको आप exam में लोग रटा मारने लग जाते हैं उससे पहले क्या करते बहुत आप क्या करिए एक map के लिए भी द रोज मैं आपसे personally कहूंगा रोज क्या करो पांच मिनट रोज जो है पांच मिनट का टाइम अपने आपको दो मैं आपको example दूँगा अगर आप सभी के सभी मेरे मेरी जो mobile के इंदर keeps होते है डिजिटल जो notebook type के होती है उसमें आप देखोगे तो अगर मेरे को कोई book ध्यान के लिए आपको prepare कराती है ठीक है तो इसको ऐसे तरीके से करा करिए तो उतकल दिवस उतकल दिवस आज सभी ने आंसर देना शुरू भी कर दिया इसका उतकल दिवस किसके regarding है कौन से state से regarding है ठीक है दोस्तो आँ उतकल दिवस आंदर प्रदेश का आंसर कैसे दे रहे है चान समय मेरा पॉलिटी का लेक्चर भी होता है उसमें क्या करते हैं चीजव और लग्याक बीश करते हैं और औरेडी नौ लेक्चर हो चुके हैं, दसवा लेक्चर आज है, सुभे साड़े नो बजे, आप सभी के सभी उसमें भी जुडियेगा तुस्तों, ठीक है तो यह देखिए, उडिशा के अंदर में है, उतकल दिवस, 86th Statehood Day मनाया गया है, ठीक है तो याद रखिए, कुछ चीज ठीक है, चलिए, अगला प्रशन आप सभी के सामने है, ठीक है, खाली मैंने आपको बूला था, क्या बोला था, के जो Finance Commission है, सिर्फ Finance Commission, सिर्फ Finance Commission को रट लेना ये मतलta रट लेना कि 280 Canada की तहर बनता है उसमें कौन से उसके Chairman होते है बल्कि आपको ये मतलड़ रट लेना कि 42 से 41% हो गया है बल्कि आपको ये भी रट लेना है जो criteria है वो क्राइटीरिया है उग्सक्राइटीरिया क्या है पता ठीक है कोई बात में हम करते हैं बात सर से बात करेंगे सर से बात करके एक बाद देखते हैं अगर टाइम अगरा कुछ चेंज किया जा सका है ठीक है तो मैं आपको कह रहा था दोस्तो दरसल जैसे आप समझ यह कि 100 में से अभी क्या बोला है 41 रुपीज देने है स्टेट् इन स्टेट्स में से, जितने भी स्टेट्स हैं, इन में किस को कितना शेर मिलेगा, वो किसके उपर में डिसाइड होता है, क्या होता है, किसके उपर में डिसाइड होता है, वो उसके लिए कुछ क्राइटीरिया है, जैसे income, forest cover, fiscal discipline of the state, ऐसे सारी चीज़े हैं, तो आप अब ब इस question का answer, लगता है यह question, किसी को भी नहीं आ रहा समझ में, और काफी लोगों ने इसका answer नहीं दिया, तो बताइए कौन सा criteria, कौन सा criteria, तो जल्दी से बताइए, अगर आप सभी ने, अगर आप आज तक एक बार भी table देखी होती न, एक बार भी table देखी होती, तो इसका correct answer लगा देते अभी, not criteria पूछा है, not criteria, not criteria, ठीक है, तो इसका correct answer क्या है दोस्तों, तभी ने इसका answer देना, D, skip, क्योंकि हाँ, अगर देखो नहीं आता है, तो skip कर दो, यहाँ से बलकि यह सुचों कि सीखने को मिलेगा, जबरदस्ति कुछ निगा, तो इसका correct answer क्या हो यह criteria कभी भी use नहीं किया गया है, प्यारे दोस्तों, कभी भी use नहीं किया गया है, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, दोस्तों, मैं कहा रहा हूँ ना, कि आपको यह exam में बहुत important है, 11, 12, 13, 14, उनके अंदर में देखो क्या-क्या criteria, income, distance, population, population 2011, index of, देखे, कहीं प कहीं पर भी poverty नजहरा रहा है, कहीं पर भी poverty नजहरा रहा है, नहीं, तो वह हो जायेगा आपके, ऐसे करके आपके exam में घूमा सकते हैं, अभी क्या था, नहीं वाला, यह पूछ लेंगे आपसे कौन-कौन से criteria हैं, यह पूछ लेंगे, तीन देदेंगे और एक उसमें extra आप इसको यह भी बता देता हूं कि income distance क्या होता है बहुत अच्छा question पूचा क्या होता है किसी state का मानके चलिए एक state है उसकी highest per capita income होती है थाउजन रुपै और जो कोई एक state ऐसा भी होगा पर एक्जांपल माल लेजिए ये है मुंबई की किसकी है मुंबई की अब मानके चलिया यूपी की या कहीं की पर कैपिटा निकम कितनी है 500 तो इन दोनों के बीच के को बोला जाता है क्या बोला जाता है इनकम क्या बोला जाता है दोस्तों इनको इनको इनकम डिस्टेंस बोला जाता क्या बला जाता है इनकम डिस्टेंस तो इसका इन शॉर्ट क्या हो जाएगा पर capital income कितनी है उसके बीच के difference को बोलते हैं income distance बोलते हैं ठीके दोस्तों ठीके दोस्तों चलिए आगे बढ़ें आगला प्रश्ण आप सभी के सामने ये रहा अगला प्रश्ण आपके सामने ये है clear हो गया clear हो गया आप सभी बाते कर रहे हैं मैं जो समझा रहा हूँ वो भी समझिए definition based भी question आ सकता है चलिए question बताइए lightweight bulletproof jacket से related question का answer दीजिए it is developed by defense material and store research and development establishment कानपूर पहली statement है दूसरे statement it is weighing 9 kg meeting the qualitative requirement of Indian army ये बताइए बताइए दूस्तों कि मताइए अभी अब आपको पता है आत निर्भर भारत की तरह में बढ़ रहे हैं आत निर्भर भारत की तरह बढ़ रहे हैं और वा और सारे के सारे के सब की income distance का concept ही है इंकम डिस्टेंस का concept ही है जिसकी पूरे all over इंडिया बेस highest per capita income है और उसके बाद में जिन जिन स्टेट्स की उससे कम है उसको निकाला जाते है उसका correct answer दोस्तों इस statement का क्या है इस question का C वो statement तो हम क्या कर रहे हैं धीरे-धीरे-धीरे करके अपने country के अंदर की उसने मिल उसने क्यान में यह बनाया है और मलब बहुत ही बढ़िया और उसके क्या हुआ है अप्रूवल भी मिल गया है धीरे-धीरे करके हम सारी चीज़े अपने country बनाने की कोशिश कर रहे है ठीक है तो यह यह बनाने की कोशिश करी है ठीक है याद रखिए कुछ DRDO की laboratory है तो उसका नाम दे रखा था तो यह चीज़े याद रखिए यही कुछ चीज़े होती है जो आप सभी को confuse कर जाती है अगला question आपके सामने इसके regarding question answer दीजिए अच्छा question है अच्छा question है आप सभी के सामने दोस्तू दोस्तों वो DRDO जो question है वो DRDO की lab है क्या है DRDO की ह lab है अगर सिर्फ यह लिखा होता DRDO ने बनाई है तो भी सही है अब वो DRDO का subset है ना DRDO की तो lab है तो इस lab का नाम पूछ लिया लैब का नाम पूछ लिया तो दोनों की दोनों statements क्या है correct भी ना समझे इस चीज़ को यह क्या है defense minister congratulated DRDO and DMSRDE यह क्या है यह DRDO की एक lab है जो कानपूर में है क्या है यह एक lab है laboratory है जो कानपूर में है यह समझे क्या है research and development establishment यह कहां कि यह कानपूर में DRDO lab दोस्तों तो समझे इस चीज़ को कई सारे लोग confused हो रहे हैं कि यह सिर्फ DRDO ने बनाया उन्होंने क्योंकि पढ़ा होगा सिर्फ DRDO ने बनाया तो DRDO नहीं बनाया लेकिन यहां पर उस department DRDO के अंदर में जिस department बनाया उसका नाम दे रखा था ठीक है दोस्तों चलिए इस प्रशन का उत्तर दीजिए इस प्रशन का उत्तर दीजिए कि ऐसरे फॉल्वन स्टेट्मेट्स सम् एरो सोल्स जो आप धूल मिट्टी स्ट्र वगरा देखते हो उसारी के सारी चिए उस पार और अ करते अंद आउट आपका मदू उसके बारे में हाँ सलोनी पहले वाले question का answer दोनों का दोनो statements, both statements are true first and second, दोनों की दोनो statements सही ही तो अब इसका correct answer दीजिए इसका correct answer दीजिए aerosols related है, are reflective when sun rays beam down on them, they bounce the rays back out of the atmosphere पहली statement यह है दूसरी statement क्या है, mist, dust, particulate, air pollutants and smoke are examples of anthropogenic aerosols anthropogenic aerosols का मतलब, anthropogenic का है, मानव निर्मित, मानव जनित हमारे द्वारा जो बनाए गया है, वो वाले होते है तो बताइए दुस्तो correct answer बताइए तो A answer दे रहे हैं, कोई B दे रहे हैं, कोई C answer दे रहे हैं only one इसका correct answer होगा, A इसका answer होगा, only one इसका सही है पूछिए क्यों, जरसर इसके पीछे का reason क्या है some aerosols are reflective, बिल्कुल सही, जैसे यह देखिए उपर यह क्या होता है, कड है जब sun की rays आती है, तो क्या होती है, कई सारी यह जो aerosols उनको reflect back कर देते हैं, क्या कर देते हैं, reflect back कर देते हैं तो पहले statement क्या है दोस्तों, बिल्कुल सही दूसरी statement को देखिए, समझ यह क्या है mist, dust, particulate, air pollutants and smoke are examples of anthropogenic aerosols दोस्तों जो aerosols हैं, जो कड हैं, जो हमारे पूरे वातावरण में, फैले में, जो atmosphere में हैं वो दो टाइप की होते हैं, एक natural होते हैं और एक क्या होते हैं, anthropogenic होते हैं ठीक है, पुछो natural कौन से होते हैं आपने देखा होगा कई दोस्तों, कई बार क्या होता है आपके जो volcanoes से होता है, कई सारे hot springs से होता है, वहां से निकल रहे होते हैं कई सारे कंड जो naturally हमारे environment में हैं, उनको naturally बोलते हैं जैसे आपका mist हो गया, dust हो गया यह सारी की सारी चीज़े naturally होते हैं और कुछ चीज़े जो हैं, जो मानव जनित हैं आपके जो होते हैं जो पूरे इसमें एंवार्मेंट होते हैं यह आपके जो इसको बहुत ज़्यादा effect करते हैं पहले बात तो यह एंशॉर करते हैं दोवे में यह heat कितनी आएगी और दूसरा दोस्तों यह बहुत ज़्यादा effect करते हैं किस चीज़ को cloud formation को किस चीज़ को cloud formation को यह कुछ चीज़े हैं environment में दोस्तों अच्छे questions होते हैं आप exam में के पस्पर एक environment को हलके में लेके मच जाना दोस्तों हर साल almost 15 questions environment के आते हैं तो यह सोचो कि आप सिर्फ और सिर्फ जाओगे और environment के current interface करके चले जाओगे तो exam निकल जाएगा नहीं environment के पूरे proper जैसे आप quality पढ़ते हो वैसे proper उसको प्रिपेर करके जाना है ठीक है तो examples of aerosols जो natural aerosols है, fog हो गया, mist हो गया, dust हो गया, forest हो गया, यहां से geezer stream से सारी चीज़े निकलती है और आगर आप देखो अगर anthropogenic यानि कि हमारे द्वारा particulate air, pollutants और smoke होता है उसके अंदर में ठीक है दोस्तों तो यह बहरे आपको बता है atmosphere को effect करता है और clouds को भी effect करता है तो यह सारी के सारी चीज़े आपके exam के perspective जो जो important होती है आपको मैं कर देता हूँ शांतिर ओगरन सेना जो है यह कब कैसे होगा यह 2020 में एक exercise करी जाएगी तो किस country के साथ में ओगरो सेना ओगरो सेना शांतिर ओगरो सेना किस से related है प्यारे दोस्तों शांतिर ओगरो सेना किस से related है शांतिर ओगरो सेना बताए किस से related है शांतिर ओगरो सेना बताए किस से related ह बिल्कोल exactly नवीन, लेकिन कई सारे लोग क्या करते हैं, गल्ती कर जाते हैं, कि वो उसको इतनी importance नहीं देते हैं, वो उसको इतनी importance नहीं देते हैं, तो वहाँ पर problem हो जाती है, तो इसका correct answer क्या होगा, किसके साथ में ये हम करने वाले हैं, exercise करने वाले हैं, दोस्तों किसके सा होने वाले है शांतिर और सेना ठीक है तो यह याद रखे कुछ चीजे आपके एक्जाम के लिए जो होती है जो जो इंपॉर्टेंट है वो चीजे में आपके लिए लेकर आ अगला कुश्चन आप सभी के सामने यह है अच्छा कोश्चन है यह वाला कोश्चन है डबल स्टा मार्क कर लो अगला वेकर आप सभी के लिए रहा बताई इस कुश्चन का अंसर दीजिए लेकिन मैंने कोशिश करी सलूनी की थोड़ा सा प्रणेंस ये ठीक कर लें वनना समझे रोड़ा अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा एनी मेंबर आप पार्लेमेंट कैना पोज दा इंट्रोड़क्शन अफ बिल इसका मतलब क्या है आपको पता है दोस्तों प्यारे दोस्तों कि हमारे समविधान के अंदर में हमारे जो है पावर पार्लेमेंट जो लॉज बनाने की जो पावर है वो तीन लिस्ट में डिवाइड एक यूनियन लिस्ट है एक आपका क्यान में state list है और एक क्या है concurrent list है अब क्या है union list में कुछ topics mention कर रखें कि इन पे law कौन बना सकता है सिर्फ parliament बना सकती है आपके यहां पर state पे कौन law बना सकता है सिर्फ state legislature बना सकता है और concurrent पे कौन बना सकता है state प्लस parliament दोनों के दोनों law बना सकते हैं कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि Parliament किसी पे law बनाती है तो कई सारे लोग ये विरोध करते हैं कि Parliament ने जो ये law बनाया है ये उसकी competent authority ही नहीं है पूछे क्यों कि जिस topic पे law बना रहे हैं वो कौन से list में आता है state list में आता है अब देखो ये state इन चीजों को interlink करना आपको सिखा आओं कैसे अभी जो law बना फांज भिल पे जो law बना वो क्या था दर असल सबस्या कहती आथी पर पिरल जो law बना समझे इस चीज़ को स्वांस बिल जो बने एग्रिकल्चर किसमें आता आपके state लिस्ट पे आता है किसमें पार ल्वोड या पार्लिमेंट ने बनाया तो काफी सारे लोगों ने बोला कि ये जो है ये unconstitutional है क्या है ये unconstitutional है क्योंकि आपने इस पे law बनाया और state list के अंदर में आप competent authority नहीं है तो पार्लेमेंटर ने क्या बोला आप देखो मज़े की बास सुनो पार्लेमेंटर ने बोला कि नहीं भईया हमने agriculture पे law नहीं बनाया हमने agriculture पे तो law बनाया है क्योंकि हमारी authority में ही नहीं वो तो state topic है हमने law किस पे बनाया है trade पे बनाया है यानि कि उनका trade किया जा सके उन commodities का trade किया जा सके इस हमने उस पे law बनाया हमने तो पार्लेमेंट ने तो या आपने उस चीज़ को cancel करा ही नहीं तो यह ऐसी होती है तो मान के चलिए Parliament में कोई बिल आता है क्या आता है बिल आता है तो वहाँ पर जब बिल आता है तो कौई भी member यानि कि उस समय Parliament बैठा हूँ अ कोई भी member उस bill का विरोध कर सकता है कि जो बिल लाया गया है जो बिल लाया गया यह Parliament की authority नहीं है कि यहाँ पर law बना सके पहला हो ग आप उटाइछ सारे के सारे बüllt इस बिल को स्क्रूटनिंग कमीटी के पास भेज़ दो तो यह क्यों होता तो second statement मेरे प्यारे दोस्तो ये क्या है गलत ये क्या है catch यहां पर है all government bills automatically go to parliamentary committee नहीं दोस्तो इसके लिए क्या होता है वहाँ पर resolution pass होता है resolution pass होता है फिर वो bill जाते हैं कहां पर आपके committees के पास में scrutiny के लिए उसके और जादा detail way में scrutiny करने के लिए इसलिए आपने देखा होगा कई बार बोला जाता है कि किसी bill को अगर pass नहीं करने दिया जाता तो इसको bill को क्या भेज़दो संसदिय समीटी के पास भेज़दो joint committee के पास भेज़दो ठीक है दोस्तो तो पहले state में बिलकुल सही है दोस्तो कि किसी भी member के पास में ये authority है ये power है कि वो किसी भी जो bill आता है government के द्वारा उसका क्या कर सकते है विरोध कर सकते है ये कहते वे कि ये जो law लाया जा रहा है ये competent authority नहीं ये इनके power नहीं है और second statement क्या है दोस्तो गलत है ये चीज़े अगर आप अपने current affairs से link करके चलोगे तो आपके exam में आपको help करेंगी दोस्तो ठीक है दोस्तो तो इसका correct answer क्या हो जाएगा one only इसका correct answer हो जाएगा इसका correct answer है दोस्तो ठीक है चलिए आगे बढ़े तो ये सारी के सारे ये इसका पूरा का पूरा explanation मैंने आपके सामने रख दिया और बाकी मैंने आपको explain करी दिया है सारी के सारी चीजों के लिए ठीक है दोस्तो आगला प्रशन आपके सामने ये रहा कारगिल जंसकार रोड जंसकार रोड से related ये प्रशन आपके सामने जंसकार इज तहसिल ओप जम्मू district जंसकार इज तहसिल ओफ जम्मू district मैं जंसकार कारगिल रोडुड वोस declared national highway in 2017 इन 2017 बताईए इसका प्रशन का उत्तर बताईए तो अब यहां से आपको दोस्तो यह चीज़ पता चलती है कि आपको जम्मू एंड कश्मीर क्योंकि न्यूज में है दोस्तो बहुत ज्यादा न्यूज में तो आपको क्या करना है इसका मैप आपको पता होना चाहिए ल जंसकार is a तहसील of जम्मू डिस्ट्रिक जम्मू डिस्ट्रिक के अंदर में तो यह जम्मू डिस्ट्रिक के अंदर में नहीं आता है यह आपका कारगिल डिस्ट्रिक के अंदर में है कारगिल डिस्ट्रिक के अंदर में है जहां तक अगर मैं गलत नहीं हूँ कारगिल डिस क्या कर दिया गह था नेशोंनल हाइवे गोशित कर दिया गया था दोस्तों क्रेक्ट आंसर क्या हो जाएगा करेक्ट च्रेलिनों पूछिए तो हैं तो इसका और आपका कहां पर है अब यह लड्दाक तो यह हम दिस्कस करेंगे। तो मुझे मनलब अच्छा लगए है और मुझे जहां पर कोई चीज लगती है तो उसका reply भी करता हूं दोस्तों ऐसा नहीं है आपके कोई doubt का में reply नहीं करता तो यह सबरी चीजे हैं आप सभी मुझे जितना प्यार दे रहे हैं वो यह मुझे अच्छा लगता है और आप सभी सारे के सारे उसमें भी अच्छेंर का मेगा सब्सक्रेपशन ऊफर चल रहा है बशसक्रेण के प्लान के अंदर मैं आपको 2022 में जब भी प्रिलिंस होगा जब भी प्रिलिंस होगा आपको क्या मिलेगा और तब का दोस्तों और उसके बाद में आपका का कशै can न नि constitu two तो quit 간 sulfur यहां पर सिक्रीज़बि को इस सुबह 15 hearts मिलती है त tamam करना आप सब्सक्राइब करते हैं अगर आज जैसे मैं को बता रहता हुई तो वहां पर आप से word माघएगा unlock करने के लिए तो भी आपको क्या अप्लाई यहां प्लस की भी classes चलते हैं दोस्तो आईकोनिक classes दिलती है दोस्तो क्या होता है आपको personal guide मिलते हैं कौन मिलते है personal guide मिलते है हाँ link आपको मिल जाएगा सरीता साड़े नौ बज़े से पहले telegram channel पर telegram channel को join कर लीजिए वहाँ पर मिल जाएगा दोस्तो दोस्तो जो आपको option की तेहरी कर सकते हैं आपके अनमे इसमें भी यहां पर code लगाएंगे तो भी 10% का discount मिल जाएगा कॉंबो भी है optional plus में GS इसका भी कॉंबो मिलना चाता है ठीक है दोस्तों इंटर्व्य प्रोग्राम भी चलना है सब कुछ चल रहा है करेंट अफेर्स की क्या करते चल रहे है इसको भी अनलॉक करने के लिए आपको यह कोड याद अखना हर जीगे पर दोस्तों ठीक है तो आप आप सभी उस पर जाइन कर सकते हैं इसका PDF आपको हाँ पर मिल जाएगा मैं वहाँ पर शेयर कर दूंगा और यह मेरा कोड है 10% डिसकाउंट के लिए और अगर वीडियो पसंद आ रही है प्लीज लाइक कर देना शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना ब बाइब आए टेकिल लाइब